आज इस वीडियो में मैं आपको शिगर शादी और अपार विवाहिक सुक्षांती और समाधान पाने के आदिशक्ति कामेश्वरी देवी याने मा कामाख्या के चमतकारी और महाशक्तिशाली मंत्र के बारे में बता रही हूँ जो शादी में होने वाला विलंब और परेशानी दूर करके मन चाहे स्त्री या पुरुष से विवाहा करने में अत्यंत असरदार है अगर सादक का विवाहो हो चुका है और पती या पत्नी के साथ उसके रिष्टे किसी भी कारण वश अच्छे नहीं है तो यह मंत्र फिर से पती और पत्नी के बीच अच्छे रिष्टे पुनस्थापित करके उनके बीच प्यार और मुहबत बढ़ाकर उन्हें अपार सुक देगा इसलिए इस मंत्र को जल्द शादी करने के लिए या अगर शादी हो चुकी है तो पत्नी से अच्छे रिष्टे पुनस्थापित करने के लिए इस मंत्र का प्रयोग किया जा सकता है अगर आपको यह वीडियो पसंद आजाएगा तो क्रिप यहां सस्क्राइब करना मत भूलिए और तुरण नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें इन दोनों उद्देशों में से किसी भी उद्देश की पूरती करने के लिए इस मंत्र का चाप किसी भी शुबमूरत या शुक्रवार के दिन से शुरू करना है और मंत्र को रहत के समय शांत चित्त से बैठकर एक माला याने 108 पार बोलना है मंत्रचाप शुरू करने के पहले कामेश्वरी माता का ध्यान इस तरह से करना है देवी कामेश्वरी एक हजार सूरियों से निकलने वाली रोश्णी के समान दिप्तिमान है उनकी तीन आखे है याने त्रिनेत्र है और वह सिहासन पर आरोड है उनके दो हाथ है एक हाथ में तलवार है और दुसरे हाथ से भक्त की रक्षा करती है उन्होंने बिले रंग के कपड़े पहने हुए है इस मंत्र के साथ विशिष्ट पुजाविधी रिशा आसन माला और खास अनुष्ठान करने का बंधन नहीं है इस मंत्र के अंग्रेजी आर्टिकल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है मंत्र आर्टिका आर्टिक giraffe, के लिएी आर अार्ले लिएी के अनुए I मंत्र के कि लिए गे रिना परने नुए नहीं है कि लon्भ झार्टिक घ्यांस जम वनाखे कामेश्वरी वान देवदे स्वाहा ओम रीम श्रीम द्राम द्रीम ख्लीम ख्लूम जम जम वनाखे कामेश्वरी वान देवदे स्वाहा प्रभू सबका कल्यान करेंगे